नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। सीता एक बटा तीन घंटे में पाँच सौ चालीस अक्षर टाइप करती है तो वह छः मिनट में कितने अक्षर टाइप करेगी? देखिए क्वेश्चन कह रहा है एक बटा तीन घंटा में कितना पाँच सौ चालीस अक्षर टाइप करती है तो छः मिनट में कितना अक्षर टाइप करेगा? देखिए पहले घंटा को मिनट में बदल लेंगे। देखिए एक घंटा बराबर कितना मिनट होता है? साठ मिनट। दो घंटा इसको मिनट में कैसे बदलेंगे? यानी दो गुना साठ, एक सौ बीस मिनट। उसी तरह इसको एक बटा तीन घंटा है तो इसको मिनट में बदलेंगे तो साठ से गुना कर देंगे, ठीक है, तो ये मिनट में आ जाएगा। चलिए हल करते हैं इसको। चूँकि चलिए पहले इसको घंटा को मिनट में बदल लेते हैं। एक बटा तीन घंटे बराबर एक बटा तीन को इसको मिनट में बदलेंगे तो साठ से गुना करेंगे। देखो बीस तिया साठ कट गया, कितना आ गया बीस मिनट, यानी बीस मिनट में पाँच सौ चालीस अक्षर टाइप करती है। यहाँ लिखेंगे चूंकि सीता बीस मिनट में पाँच सौ चालीस अक्षर अक्षर टाइप करती है करती है। जैसे ए बी सी डी ये भी अक्षर हुआ, क ख, इस तरह पाँच सौ चालीस अक्षर, जैसे ए एक अक्षर हो गया, दूसरा अक्षर, तीसरा अक्षर, इस तरह पाँच सौ चालीस अक्षर टाइप करता है बीस मिनट में। इसलिए सीता एक मिनट एक मिनट में पाँच सौ चालीस बट्टा बीस अक्षर टाइप करेगी, यानी सीता एक मिनट में इतना अक्षर टाइप करेगी। इसलिए सीता छः मिनट छः मिनट में एक मिनट में कर रहा है पाँच सौ चालीस बट्टा बीस, इतना अक्षर तो छः मिनट में इसको छः से गुना कर देंगे, एक जीरो एक जीरो कट गया, सत्ताईस दूनी चौवन। अब इसको गुना करेंगे, सत छक बयालीस के दो, हाथ में रहा चार, सात दूनी छः दूनी बारह, चार सोलह, एक सौ बासठ अक्षर टाइप करेगी। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या कर रहा है, छः मिनट में कितने अक्षर टाइप करेगी? तो सीता छः मिनट में एक सौ बासठ अक्षर टाइप करेगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दो, एक लिफ्ट एक बार में चौबीस बच्चे या आठ पुरुष को ले जा सकती है, तो अट्ठारह बच्चे के साथ कितने पुरुष लिफ्ट में जा सकते हैं? देखिए एक लिफ्ट है, एक लिफ्ट है, इसमें कहता है चौबीस बच्चे या चौबीस बच्चे या आठ पुरुष इस लिफ्ट में जा सकते हैं, यानी चौबीस बच्चे का जितना वजन है उतना वजन आठ पुरुष का है, तो चौबीस बच्चे जा सकता है या तो आठ पुरुष जा, जा सकता है इस लिफ्ट में एक बार में। देखिए एक लिफ्ट एक बार में चौबीस बच्चे आठ पुरुष को ले जा सकती है, तो अट्ठारह बच्चे के साथ कहता अट्ठारह बच्चे अगर जाए तो इसके साथ कितने पुरुष लिफ्ट में जा सकते हैं? तो चलिए इसको हल करते हैं। चूँकि चौबीस बच्चे बराबर आठ पुरुष, पुरुष मतलब जेंट्स, इसलिए एक बच्चा, एक बच्चा बराबर कितना हो, आठ बट्टा चौबीस पुरुष, इसलिए अट्ठारह बच्चे आठ बट्टा चौबीस गुना अट्ठारह, ये इसको काटेंगे तो आठ तिया चौबीस, यानी एक अठे आठ, तीन अठे चौबीस, तीन छः अट्ठारह, कितना आ गया छः, छः पुरुष। देखिए अट्ठारह बच्चे बराबर कितना आ रहा, छः पुरुष। टोटल पुरुष इसमें कितना जा सकता है लिफ्ट में, आठ पुरुष। तो छः पुरुष जित छः पुरुष का जितना वजन है उतना अट्ठारह बच्चा का वजन है, तो अट्ठारह बच्चा तो जा रहा है इस लिफ्ट में, और कितना पुरुष जाएगा?
यानी छः पुरुष, टोटल आठ पुरुष जा सकता है एक बार में। तो यहाँ छः, अट्ठारह बच्चा का वजन बराबर छः पुरुष का वजन आ रहा है, तो और दो पुरुष जा सकता है इसमें। तो इसका आंसर देखिए, इसलिए अभीष्ट उत्तर या अतिरिक्त पुरुषों की संख्या, अभीष्ट उत्तर यानी आठ में छः माइनस कर दें, क्योंकि अठारह बच्चे बराबर छः पुरुष हो रहा है, तो टोटल देखिए आठ आठ पुरुष एक बार में जा सकता है, तो आठ में छः घटाए दो, यानी दो पुरुष, अभिष्ट उत्तर दो पुरुष, यानी अठारह बच्चे के साथ दो पुरुष लिफ्ट में जा सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, एक किला में 1800 आदमियों के लिए 32 दिनों का भोजन का प्रबंध है, यानी जुगाड़ है। यदि 600 आदमी और बढ़ जाए तो भोजन कितने दिनों तक चलेगा? ये बत्तीस दिनों का भोजन उपलब्ध है, उसमें 600 आदमी और बढ़ जाता है तो भोजन कहता है कितना दिन तक चलेगा। तो चलिए इसको हल करते हैं। कुल आदमी कुल आदमी कितना हो गया, पहले अट्ठारह सौ था और छः सौ छः सौ आदमी और बढ़ गए, यानी आ गया और छः सौ आदमी, टोटल कितना हो गया चौबीस सौ। कुल आदमी कितना हो गया चौबीस सौ। चूँकि अट्ठारह सौ आदमियों के लिए अट्ठारह सौ आदमियों के लिए बत्तीस दिनों का भोजन है। अठारह सौ आदमियों के लिए कितना दिन का भोजन है, बत्तीस दिन का भोजन है। ठीक है, इसलिए एक आदमी के लिए, एक आदमी के लिए देखिए बत्तीस गुना अठारह सौ इतना दिनों तक भोजन चलेगा। एक आदमी के लिए इतना दिनों तक चलेगा। देखिए कहीं पर अगर पाँच पाँच आदमी है, ठीक है, ये भोजन है मान लीजिए, और इस भोजन को, पूरा भोजन को समाप्त करने में चार दिन लगता है। तो देखिए एक दिन में इतना भोजन खाएगा, दूसरा दिन में इतना भोजन समाप्त करेगा, तीसरा दिन में इतना, यानी पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन और चौथा दिन। तो देखिए पांच आदमी है तो एक दिन में कितना, यहाँ पांच आदमी खा रहा है, दूसरे दिन फिर पांच आदमी, तीसरे दिन पांच आदमी और चौथे दिन पांच आदमी। टोटल आदमी कितना हो गया बीस। तो अगर बीस आदमी खाए एक दिन में ये भोजन समाप्त हो जाएगा। अगर एक आदमी खाए तो देखिए बीस बीस आदमी एक दिन में ख़त्म करेगा तो एक आदमी बीस दिन लगेगा। तो कैसे निकालेंगे, चार और इस गुना पाँच, देखिए सबको जोड़ेंगे तो बीस आएगा, इसको गुना कर दिए चार दिन और पाँच व्यक्ति, तो चार पंच देखिए बीस दिन आ गया। बीस व्यक्ति एक दिन में ख़त्म करता है और एक व्यक्ति बीस दिन लगेगा। तो बस इसी तरह इस क्वेश्चन को हल करेंगे। देखिए जब अठारह सौ आदमी के लिए देखिए बत्तीस दिन, इसी तरह पाँच आदमी के लिए चार दिन, तो एक आदमी के लिए तो देखिए चार गुना पाँच किए, तो उसी तरह इसमें बत्तीस गुना अठारह सौ किए दिनों तक भोजन चलेगा। ठीक है, चलिए इसलिए चौबीस सौ चौबीस सौ आदमियों के चौबीस सौ आदमियों के लिए बत्तीस गुना अठारह सौ बट्टा चौबीस सौ। देखिए अब इसको भाग देंगे, दो जीरो दो जीरो कट गया। अब देखिए तीन अट्ठे चौबीस, चार अट्ठे बत्तीस कट गया, तीन छक अट्ठारह कट गया, छः चौक चौबीस, यानी चौबीस दिनों दिनों तक भोजन चलेगा। यानी चौबीस सौ आदमी, छः सौ आदमी बढ़ गया। पहले अट्ठारह सौ आदमी था तो बत्तीस दिन चल रहा था भोजन, तो छः सौ और बढ़ गया, तो चौबीस सौ आदमी के लिए कितना दिन चलेगा, चौबीस दिन तक। ठीक है, देखिए अगर यहाँ पाँच आदमी है तो ये कितना दिन चल रहा है, बीस दिन तक। अगर यहाँ दस आदमी आ जाए तो देखिए चार गुना पाँच यानी बीस दिन। अगर दस आदमी आ जाएगा तो देखिए तो कितना दिन चलेगा, इसको भाग देंगे पाँच दूनी दस, दो दूनी चार, कितना आ गया दो दिन। देखिए पाँच आदमी के लिए चार दिन चल रहा है तो दस आदमी के लिए कितना दिन चलेगा, दो दिन। सेम इसी तरह इसको किए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। देखिए पाँच मेजों का क्रय मूल्य सात कुर्सियों के क्रय मूल्य के बराबर है। यदि एक मेज का क्रय मूल्य दो सौ दस रुपया हो तो एक कुर्सी का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए चूंकि एक मेज एक मेज का क्रय मूल्य यानी खरीदने वाला मूल्य कितना है, दो सौ दस रुपया। क्रय मूल्य मतलब जिस मूल्य में खरीदते हैं उसको बोलते हैं क्रय मूल्य, और जिस मूल्य में बेचते हैं उसको बोलते हैं विक्रय मूल्य। इसलिए पाँच मेजों का क्रय मूल्य, देखिए पाँच मेजों का क्रय मूल्य कितना, एक मेज का दो सौ दस है तो दो सौ दस गुना पाँच बराबर एक हजार पचास रुपया। ठीक है, एक हजार पचास रुपया बराबर एक हजार पचास रुपया बराबर हम लिख सकते हैं। देखिए पाँच मेजों का क्रय मूल्य बराबर, देखिए पाँच मेजों का क्रय मूल्य सात कुर्सियों के मूल्य के बराबर है, क्रय मूल्य के बराबर, यानी पाँच मेज बराबर सात कुर्सी। तो यहाँ लिख सकते हैं सात कुर्सियों का क्रय मूल्य, कुर्सियों का क्रय मूल्य, ठीक है, सात कुर्सियों का क्रय मूल्य हो गया एक हजार पचास। क्यों क्वेश्चन में दिया हुआ देखिए पाँच पाँच मेजों का क्रय मूल्य बराबर है सात कुर्सियों का क्रय मूल्य, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे चूंकि सात कुर्सियों का देखिए क्रय मूल्य, सात कुर्सियों का क्रय मूल्य कितना हो गया एक हजार पचास रुपये, ठीक है, सात कुर्सियों का क्रय मूल्य एक हजार पचास रुपये। इसलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो एक कुर्सी का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए, इसलिए एक कुर्सी, एक कुर्सी का क्रय मूल्य, देखिए क्रय मूल्य को इस तरह शॉर्ट में लिख सकते हैं, क्रय मूल्य को क्रय मूल्य, ठीक है, इस तरह शॉर्ट में क्रय मूल्य लिख सकते हैं। तो एक कुर्सी का क्रय मूल्य कितना है, एक हजार पचास है सात को, इसको सात से भाग दे देंगे गुना एक। देखिए जैसे दस कलम का मूल्य है पचास रुपया, एक कलम का मूल्य पचास बट्टा दस लिखते हैं, दो कलम का मूल्य पचास बट्टा दस गुना दो। तो अब बोलेंगे यहाँ दो से गुना किए, यहाँ एक से क्यों नहीं किए? एक से जरूरी नहीं होता, कि एक से गुना करेंगे तो उतने रहेगा, इसलिए एक से गुना आप नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ आप एक से गुना नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको भाग दे दीजिए तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, ये कट गया, यानी डेढ़ सौ रुपया आ गया, ठीक है। यानी एक कुर्सी का क्रय मूल्य डेढ़ सौ रुपया, ठीक है। वीडियो ये अंत करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें। धन्यवाद।